अस्सलाम वालेकुम जी। सो लास्ट लेसन के अंदर हम लोगों ने कुछ पर्सपेक्टिव ग्रिड्स को देखा था। आ, तो इस लेसन में हम ये देखेंगे कि होराइजन लाइन एक्चुअली है क्या और डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स होराइजन लाइन के अकॉर्डिंगली और Vanishing Points के अकॉर्डिंगली किस तरह से ड्रॉ किए जा सकते हैं। तो इस वक्त मेरे सामने थ्री पर्सनस अवेलेबल हैं और एक पर्सन ऐसा है जो कि जिसका आई लेवल जो कि होराइजन लाइन है, ठीक है, जिस बड़ी इंपॉर्टेंट है कि होराइजन लाइन एक्चुअली है क्या। Horizon line is actually the eye level of a person, ठीक है। एक पर्सन है जो कि जिसका आई लेवल नीचे है, जो नीचे से ऑब्जेक्ट्स को देख रहा है, ठीक है। और एक ऑब्जेक्ट यहाँ पे प्लेस्ड है, फॉर एग्जांपल मैं एक सर्कल प्लेस कर लेता हूँ, ठीक है जी। तो ये एक ऐसा पर्सन है जो कि इसको बिल्कुल सामने से देख रहा है, ये एक ऐसा पर्सन है जो कि इस ऑब्जेक्ट को नीचे से देख रहा है और ये इसको ऊपर से देख रहा है, ठीक है जी। तो यहाँ पे हम तीन तरह के ऑब्जेक्ट्स बनाते हैं थ्री डिफरेंट होराइजन लाइंस के अकॉर्डिंगली, ठीक है। तो पहले हम एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे जो इस पर्सन के अकॉर्डिंगली होगा। इसके बाद अगर ये बंदा उसको इस ऑब्जेक्ट को देखता है इस होराइजन लाइन के अकॉर्डिंगली तो वो ऑब्जेक्ट कैसा नज़र आएगा, और अगर ये बंदा उसको नीचे वाली साइड से देखता है तो इसका आई लेवल यहाँ पर है, तो ये ऑब्जेक्ट उसको यहाँ से कैसे न, कैसा नज़र आएगा। तो इट्स वेरी सिंपल जी, टू पॉइंट पर्सपेक्टिव के ऊपर हम लोग ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहे हैं। तो मैं सिंपल यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करता हूँ, इसको मैं स्ट्रेट ऊपर ले जाता हूँ और इसके बाद इसको मैं यहाँ पे मिला देता हूँ, ठीक है जी। आ, उसके बाद क्योंकि हमने इस लाइन को फॉलो करना है तो हम कोशिश करते हैं कि अपना ऑब्जेक्ट यहाँ से ही स्टार्ट करें, ठीक है जी। तो ये हमारे पास एक ऐसा ऑब्जेक्ट है, एक ऐसा बॉक्स है जो कि अगर ये बंदा देखे तो इसको ये ऑब्जेक्ट ऐसा नज़र आएगा, ठीक है जी। तो मैं लेयर्स में जाता हूँ और मैं लेयर्स में जाके एक न्यू लेयर क्रिएट कर लेता हूँ। इसको हम लोग फ्रंट पे ले जाते हैं और एक और नई लेयर क्रिएट करके इसको बैक साइड पे ले जाते हैं, इसको बिल्कुल वाइट कर लेते हैं और इसको फ़िलहाल हाइड कर लेते हैं, ठीक है। और इस लेयर पे दोबारा से एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं। अब हम अपनी जो Vanishing Points हैं इनको मूव करेंगे। तो this is the vanishing point, ठीक है। इसको मैं कंट्रोल टी करता हूँ, इसको हम मूव करते हैं जी टुवर्ड्स दिस होराइजन लाइन और बिल्कुल ऐसे ही इसको लेते हैं, कंट्रोल टी करते हैं और उसको मूव करते हैं इस होराइजन लाइन के ऊपर, ठीक है जी। वापस लेयर फोर में आते हैं और दोबारा से यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं। सो फॉर एग्जांपल हम ब्रश टूल लेते हैं।
इसके बाद क्योंकि इसके जो Vanishing Points हैं वो ऊपर हैं, तो हमें इसकी ऊपर वाली साइड भी नज़र आएगी। ठीक है, तो उसको ड्रॉ करने के लिए हम इस लाइन के पैरेलल कोशिश करते हैं कि अपनी लाइन को ड्रॉ करें। फॉर एग्ज़ाम्पल इस लाइन को यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं। ठीक है जी, थोड़ी सी मेहनत के बाद हमने अपनी लाइन ड्रॉ कर ली है। इसके बाद मैं यहाँ पे इस लाइन को फॉलो करता हूँ और ये हमारे पास एक वही बॉक्स हमने ड्रॉ कर लिया जो कि हमने पहले ड्रॉ किया था, लेकिन क्योंकि अब इसका होराइजन लाइन ऊपर वाली साइड पे है, क्योंकि इसका आई लेवल ऊपर है, कोई बंदा इस ऑब्जेक्ट को ऊपर से देख रहा है तो उसको ये ऑब्जेक्ट कुछ इस तरह से नज़र आएगा और इसके जो Vanishing Points हैं वो इस होराइजन लाइन के ऊपर बनेंगे। ठीक है जी, और बिल्कुल सिमिलर ऐसे ही अगर हम यही सेम ऑब्जेक्ट इसको हाइड कर लेते हैं, कुछ इस तरह से बनाएं कि इस पर्सन के अकॉर्डिंगली ऑब्जेक्ट वो कैसा नज़र आता है, राइट। तो हमने अपने जो Vanishing Points हैं उनको इस होराइजन लाइन पे मूव कर लिया और दोबारा से यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं। लेयर्स में जाते हैं, लेयर सेवन को चूज़ करते हैं और दोबारा से जी यहाँ पे एक बॉक्स को ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं। तो ये वही सेम बॉक्स है जो कि अब हमको नीचे से नज़र आ रहा है, क्योंकि आई लेवल होराइजन लाइन नीचे वाली साइड पे है। So it's very important to understand कि आप किसी ऑब्जेक्ट को देख रहे हैं तो उसकी होराइजन लाइन कहाँ पे बनेगी, उसके वैनिशिंग पॉइंट कहाँ पे बनेंगे, ताकि जब आप कंपोजिट्स बनाने लगें तो आप ऐसे कंपोजिट्स उठाएं, ऐसी images उठाएं। फॉर एग्जांपल एक बंदा है और आप उसको फिट करने जा रहे हैं किसी और इमेज के अंदर, तो आपने ये देखना है कि दोनों के होराइजन लाइन सेम लेवल पे होनी चाहिए। आप कभी भी एक अच्छा कंपोजिट नहीं बना सकते कि अगर एक ऑब्जेक्ट की होराइजन लाइन ऊपर है और एक ऑब्जेक्ट की होराइजन लाइन मिडल में है या नीचे है, उसका एक अच्छा कंपोजिट नहीं बनेगा, वो आपको रियलिस्टिक नहीं लगेगा। तो रियलिस्टिक फील लाने के लिए it's very important कि आप ऐसे ऑब्जेक्ट्स की सिलेक्शन करें जिनका होराइजन सेम लेवल पे हो। ठीक है, तो यहाँ पे कुछ images देखते हैं, उसकी होराइजन लाइन और इसके Vanishing Points find out करने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास जो होराइजन है वो कुछ इस लेवल पे बनेगा।
और जब आप डिफरेंट, अ, लाइंस को मिलाएंगे तो वो यहाँ पे उसका वेनिशिंग पॉइंट बनेगा। सेकंड इमेज के ऊपर आते हैं तो यहाँ पे हमें इसका जो होराइजन है वो कुछ इस लेवल पे नज़र आता है, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप देखें तो इसकी जितनी भी ये लाइंस हैं ये इस पॉइंट पे जाके मीट करेंगी, ठीक है जी। तो फॉर एग्जांपल ये हमारे पास सेकंड है तो ये भी इस लाइन पे जाके मीट करेगा। ये जो आपको एक पॉइंट नज़र आ रहा है ये भी इस पे जाके मीट करेगा, और ये जो आपको ऊपर से एक व्यू नज़र आ रहा है ये भी इस पॉइंट पे जाके मीट करेगा, ठीक है। इसको यहाँ से लेके आते हैं और इसको यहाँ पे मिलाते हैं। तो ये जितने भी पॉइंट्स आपको नज़र आ रहे हैं वो इसके वेनिशिंग पॉइंट पे जाके मीट करेंगे और इसका जो होराइजन है वो यहाँ पे आपको बनता हुआ नज़र आएगा। सो अगर आप यहाँ पे किसी पर्सन को ऐड करना चाहते हैं तो उसका होराइजन भी सेम होना चाहिए इस इमेज के साथ। तो यहाँ पे अगर हम इसका होराइजन देखना चाहें कि इसका होराइजन कहाँ पर है, देखते हैं कि वो किस पॉइंट पे जाके मीट करते हैं। अगर हम लोग बिल्कुल एक्यूरेट लाइंस को ड्रॉ करें तो हमारा जो वेनिशिंग पॉइंट है वो ये वाला है और इसका जो होराइजन बनेगा वो कुछ यहाँ पे बनेगा, ठीक है। तो अगर हम इस इमेज के अंदर एक सेकंड ऑब्जेक्ट ला के प्लेस करना चाहते हैं तो हमें उसका भी एक वेनिशिंग पॉइंट, उसका होराइजन लाइन पहले फाइंड आउट करनी पड़ेगी, और अगर दोनों की समहाउ सेम है तो हम उसको इस इमेज में एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है जी। सो नेक्स्ट इमेज पे आते हैं। तो अगर हमने इस इमेज के अंदर किसी और इमेज को कंपोजिट करना है, ऐड करना है, तो इसके हम लोग, ठीक है, तो मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पे इसका वेनिशिंग पॉइंट बनता है अगर हम लाइंस बिल्कुल एक्यूरेटली ड्रॉ करें, और ये इसका होराइजन है, ठीक है। जो आई लेवल है वो यहाँ पर है। तो अगर कोई सेकंड इमेज इसमें आ रही है तो उसका होराइजन भी सेम होना चाहिए। तो ये बड़ी सिंपल सी इसका होराइजन यहाँ पर है, इट्स अननोन थिंग। उसके बाद हम टू पॉइंट पर्सपेक्टिव पे आते हैं। तो इसके दो होराइजन, फॉर सॉरी इसके दो वेनिशिंग पॉइंट्स बनेंगे, ठीक है। यहाँ से लेते हैं जी लाइन, उससे ड्रॉ करना ज़्यादा आसान है as compare to the pen tool, ठीक है। इसको पिक्सल्स ही कर लेते हैं और दोबारा से ड्रॉ करते हैं।
ठीक है, अगर हम इस इमेज को थोड़ा सा एक्सटेंड करें तो इसके जो Vanishing Points हैं उसको हम देख सकते हैं। इसको करते हैं जी एक्सटेंड, कंटेंट अवेयर इसको नहीं करना, हमें सिर्फ ये चाहिए कि इसके Vanishing Points कहाँ पे बनते हैं ताकि हम उसका होराइज़न फाइंड आउट कर सकें। ठीक है, तो हमें दोबारा से ये लाइंस ड्रॉ करनी पड़ेंगी। ठीक है जी, तो इसका Vanishing Point यहाँ पे बनता है और अगर हम इस साइड पे देखें तो मोस्ट प्रोबेबली इसका भी सेम लेवल पे बनेगा और इसका जो होराइज़न है जी वो इस लेवल पे आएगा। ठीक है जी, आ, तो इसका मतलब है कि इसका होराइज़न अगर नीचे बनता है तो ये बंदा बिल्कुल इस बिल्डिंग के लेवल पे नहीं है, बल्कि नीचे वाली साइड से इसको ऊपर की तरफ को देख रहा है। So this is important to understand. इसके बाद हम नेक्स्ट इमेज पे आते हैं और बिल्कुल ऐसे ही आ, इसका भी जो होराइज़न है उसको फाइंड आउट कर सकते हैं। तो बिल्कुल ऐसे ही आप इस इमेज को एक्सटेंड करें, लाइंस का यूज़ करते हुए देखें कि लाइंस कहाँ पे मीट करती हैं, वहाँ पे एक होराइज़न को ड्रॉ करें। और अगर आप इसमें कोई नई इमेज लेके आना चाहते हैं, कंपोजिट्स क्रिएट करना चाहते हैं, तो उसके लिए इंपॉर्टेंट है कि दोनों इमेजेस का होराइज़न सेम लेवल पे होना चाहिए, जो आई लेवल है वो सेम होना चाहिए। ठीक है, तो it's very similar for this image as well. आप इसकी इन लाइंस को देख सकते हैं कि ये कहाँ पे मीट करती हैं। ठीक है, और ये एक ऐसी इमेज है जिसके तीन Vanishing Points बनेंगे, लेकिन होराइजन लाइन आपने इसकी एक ही ड्रॉ करनी है। जहाँ पे दो Vanishing Points आपस में मीट करेंगे, जिस लाइन के ऊपर दो Vanishing Points बनेंगे, that is going to be the horizon line for this image. तो this thing is very important to understand कि how to create the horizon lines, how to understand कि किसी इमेज की होराइजन लाइन कैसे फाइंड आउट की जा सकती है। So it's going to be very helpful for you to create the composites और फोटो एडिटिंग के लिए। Uh, तो प्रैक्टिस ज़रूर करें, डिफरेंट images को उठाएं, उनका होराइजन फाइंड आउट करने की कोशिश करें, एक प्लेन को ड्रॉ करें और वहाँ पे डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स क्रिएट करें और उसके Vanishing Points को मूव करें हर बंदे के अकॉर्डिंगली, और कुछ ऑब्जेक्ट्स को क्रिएट करके देखें that how it's going to look alike from different eye levels. ठीक है जी, so see you in the next lesson. Thank you so much.